बिसमिल्यार्मान रहीम असलाम लेकुम डियों स्टूडेंट्स वल्कम तो आवर चैनल ट्राइ एंड गें आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास की चैप्टर नमबर फाइफ टोपिक है हमारा डेंस्टी डेंस्टी किसे कहते हैं मैस पर वॉल्यूम यानि किसी भी सबस्टांस के मैस को और उसके वॉल्यूम को डिवाइट कर दिया जाए मैस को उपर रखा जाए और वॉल्यूम को नीचे रखा जाए और इनके डिवाइट करने के पाद जो आंसर हमें आता है वो सबस्टांस की डेंस्टी होगी density का मतलब ही है कि कोई भी substance का mass फॉर एक्जेंपल अच्छा volume हम किसे कहते हैं पहले हम volume पर discuss करते हैं कि volume क्या है कोई भी substance है फॉर एक्जेंपल आपने मेज के ऊपर एक किताब रखी हुई है वो किताब कितनी space occupy करती है कितनी जगा को गेरती है वो उस book का volume है ठीक है यानि book ने जतनी space को गेरा हुए जतनी space को occupy किया है वो उसका volume है मैस हम किसे कहते है simple words में वर्जन ठीक है किसी पर substance का जो वर्जन है उसको और उसके volume को divide कर दिया जाए तो हमारे पास क्या जाते है density आ जाती है अब density का जो term है वो क्यों इसमाल किया जाता है इसलिए कि आप देखें कि हमारी काइनात में बहुत जाद ऐसी चीज़े है बिल्किए आप अपने कमरे में ही देखें ऐसा होगा कि एक चीज जो है वो वजह में थोड़ी भारी है ठीक है और दूसरी जो हलकी है हाला कि दोनों का साइज है वो सेम है तकरीब है इस तरह कि आपको बहुत जादे चीज़े मिलेंगी अगर आप कोई प्लास्टिक की चीज़ उठा के देखें थेका वो लाइट होगी वेट में लेकिन उसाइज की दूसरी लोहे की चीज़ को ठाके देखें तो होग थोड़ी वजनी की कोई प्रकाइज होगी तो कोई और थेनदे की उझ्हाँ को अठाके देखें तो वो cotton बहुत हलकी होगी as compared to उस int के ठीक है उस int का जो mass है वो ज्यादा होगा और उस cotton का जो weight है वो कम होगा हलाकि space दोनों की एक ही चैसी होगी दोनों का जो size है दोनों ने equal space को घेरा होगा ठीक है यह है असलिमें density कि अपने mass और अपनी जगा के हिसाब से यानि दोनों चीज़े equal space को घेरी है equal जो है दोनों की बराबर जगा को घेरी है लेकिन एक का वज़न ज़यादा है और बूस्टी का वज़न ज़यादा है वो कम है इसको हम कहते है density mass per volume अपने वज़न के हिसाब से volume को occupy करना ठीक है यह है density और किसी भी सबस्टांस की density को अगर आप में पाइंट करना है कि इसकी density क्या है तो उसके mass को उपर रखा जाए और नीचे उसके volume को रखे divide कर दिया जाए तो आपके पास आजाती है density इसका फार्मूला है M over V M किसको बता रहा है M हमें बता रहा है कि सबस्टांस का mass की है B हमें बता रहा है कि उसका volume क्या है बाद में आजाते है density की unit density का जो unit है हम बेसिकली जो density पढ़े है वो liquid की density पढ़े है तो इसका unit है वो है gram पर cubic centimeter for example अगर आप किसी भी liquid की density देख लें तो उसके unit जो होंगे वो gram पर cubic centimeter में उसको express किया जाएगा for example अगर आप वो liquid ले रहे हैं वो water है तो water की जो density है वो one gram पर cubic centimeter है तो पार आजाता है density measurement की density को आप किस तरह से measure कर सकते हैं the density of a liquid is a measure of how heavy it is for the amount measured if you weigh equal amount of volume of two different liquid the liquid that way more is more dense वो ये कह रहे हैं कि अब आप क्या करें अब आप एक container लें बढ़ते लें आप ठीके for example आपने एक glass लिया आपने एक मैं यहाँ पर draw कर दिती हूँ आपने एक glass लिया उसके अंदर आपने water को add कर दिया उसके अंदर आपने water को add कर दिया इसे तरह आपने डूसरा ग्लास लिय उसके अदर आपने क्या किया कि अपने कोई भी आइड कर दिया ठीक है एक अंदर आइल है ये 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 आइल है और दूसरा बोस्टर है अब आप बताएं कि दोनों में से किसका वैड़ना ज्यादा होगा दोनों ही liquid है लेकिन जो water है water का weight है वो ज्यादा होगा और oil का weight है वो कम होगा हलाँ के दोनों ही liquid है लेकिन water का weight ZYADा होगा जिसका बजन ZYADा होगा उसका density ZYADा होगी क्योंके mass over volume दोनों ने equal volume को घेरा हुआ अब जिस glass में आप ले रहे हैं जिस ग्लास में आपने वाटर डाले है, जिस ग्लास में आपने ओल डाले है, दोनों ग्लास का साइज है, दोनों में आपने अपने पानी वाली ग्लास को भरा है, उतना ही आपने ओल डाली ग्लास को भरा है, तो किसकी डैंस्टी ज्यादा है, जिसका वजन ज्यादा है, वजन आपको नहीं पता कि दोनों में से किसकी देंस्टी ज्यादा है आप यह करें कि रखें थोड़ा सा ओए अगर तो वह एड करने वाले सबस्टांस की देंस्टी वाटर से कम है तो वह वाटर के अंदर नहीं सिंख होगा नहीं डूबेगा बलके सर्फस पे तैरना शुरू कर द इसका मतलब है कि वाटर की देंस्टी ज्यादा है और जिसकी देंस्टी काम है वह उपर प्लोट कर रहा है इसी तरह अगर आप लोही की या फिर कोई फर्स करें नीडल यानि सुई अगर आप उसके अंदर डाल रहे हैं तो जो सुई है वह नीचे बैट जाएगी पेंदे म हायर दें गैसे जो हमारे पास लिक्विड होते हैं उनकी धैस्टी ज्यादा होती है और जो गैसे हैं उनकी धैसी कम होती है ऐसा क्यों होता है इसकी वज़़ा यह है कि अगर आप एक कंटेनर ले कोई भी बरतन भी आया है आपने उसके अंदर गैस को डाल है यह गैस के मॉ वो एक दूसरे से दूर दूर होते हैं गैस के दरमान जो इंटर मॉल्टिवलर स्पेशिज हैं वह बहुत ज्यादा होती है। जब कि अगर आप देखें कोई भी लीकुड एक आप आपने वाटर लिया है तो उसके दरमान उसमें क्या होते हैं कि जो वाटर मॉल्टिवल को न दर्मयान intermolecular spaces ज्यादा हैं जाएंपल गैस वह एक दूसरे से दूर दूर हैं झाहरी सी बाद है उसका वजन क्या होगा उसका क्म होगा क्यूंकि अमालिकुश एक दूसरे से दूर दूर हैं उन्हें ज्यादा SPACE को गहरा हुए है और उनके दरम्यान काली जगा बहुत ज्याद है कंटेनर दोनों का कंटेनर को साइज है ना मतलब यह जुछा बाहर वाली बाउंडरी है दोनों को इक बरतन में बंद किया एक में लिक्विड है एक में गैस है अब जो गैस है उसके मालेकोश एक दूसरे ठीक है उन्हों ने वालियूम दूनों का स्पेस है एक दरह का कटेनर है लेकिन जो घैस है उसके द्रम्यान पेसिस कम होने की वज़ेrim पिक चonge कम होने, जब्स वाप दूपाय है तुसरों बहुता यह ज्यारं स Flash के वहा मेरे श्कौ दूपाय नहीं किया हुआ, molecules एक दूसरे से दूर दूर हैं, इस वज़ा से जो liquid है, उसकी density gases से ज्यादा हो जाए है, नेक्स्ट क्वेशन है, वाइर रेंड ड्रोप पॉल्स डाउनवर्ड, कि वाटर के जो molecules है, वो नीचे को क्यों गिरते हैं, उपर क्यों नहीं जाते हैं, इसकी वज ही, आगे तकने ग्राविट कि तरह आता है, वाटर का नीचे की तरह पॉल्स में कि ईएकता है, प्राविजह हुआ, इस वज़़े से जो दो-, जो शाथ है, वो यह से जाता है, नीचे की तरह है, वाटर के रेंचे की से थिज़ा एक लिकुद एखा है, इसकी हmars है, और चि ऑटर बॉक्वी रिकार घक्रवा टारिक है लेकर पी करने में गया चींजाने लिकुट दोड़े दोड़े 7 लोख और लगे ऑचीजिए ज्यादा होती है दोटर बॉल्जा करें अस्सक्वाटर को वांता चिज़ता हेँ वह नीचे की तरफ आएगी फॉर एक्जमपल वाटर के अंदर अगर लोहा डाल जाए तो नीचे पेंदे में आएगा अब पानी की देंस्टी ज्यादा है और हवा जो है एयर है उसकी देंस्टी कम है तो क्या होगा वाटर जो है वह नीचे की तरफ एक्ट करेगा वाटर नी यानि वाटर की डैंसिटी ज्यादा है जबके हवा की दैंसिटी जह वह कम है वह 0.001 है जबके वाटर की ज्याता है इस वज़ाँ से यह नीचे कि दरफ मूव करते हैं यह था हमारा आज के लेक्टर अमीद है कि आपको आज के लेक्टर की समझ आगी होगी इंशाला में अपने नेक्स लेक्टर में तब तक अलाहाफेज